मिट्टी के चूल्हे को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मिट्टी के चूल्हे को आप इंग्लिश में Earthen Hearth कह सकते हैं, Earthen fireplace भी कह सकते हैं या earthen stove भी कह सकते हैं। और मिट्टी के बर्तन को आप Clay utensils, Earthenware या Earthenware dishes कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मेरे गांव में हम सभी मिट्टी के चूल्हे का इस्तेमाल करते हैं, तो आप कह सकते हैं in my village we all use earthen fireplace. In my village we all use earthen fireplace. या अगर आप ये कहना चाहें कि हम सर्दी के दौरान गर्म रहने के लिए मिट्टी के चूल्हे के आसपास एकत्र हुए, तो आप कह सकते हैं we gathered around the earthen fireplace to stay warm during the winter. We gathered around the earthen fireplace to stay warm during the winter. या अगर आप ये कहना चाहें कि जब बिजली नहीं होती तो हम मिट्टी के चूल्हे पर रोटियाँ बनाते थे, तो आप कह सकते हैं when there was no electricity we used to make rotis on the earthenware stove.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।